केमिस्ट्री बड़ी मुश्किल लगती है ना, बहुत डिफरेंट है बाकी सब्जेक्ट से। नाम में ही इतना गजब का नाम है केमिस्ट्री, और केमिस्ट्री का सी और केमिस्ट्री का कार्बन बड़ा ही कंफ्यूज करता है, क्योंकि रसायनों में अगर सबसे ज़्यादा जब बात की जाती है तो आपको कार्बन दिखाई देता है, सुनाई देता है। बचपन से साइंस को जिस तरीके से पढ़ना चाहिए था उस तरीके से दरअसल हमें पढ़ाया नहीं गया, और उसका परिमाण परिणाम ये रहा कि हमें बेसिकली साइंस में बड़ी कंफ्यूजन होती है। तो फिर क्यों ना साइंस के इसी कॉन्सेप्ट को, केमिस्ट्री के इसी कॉन्सेप्ट को सही किया जाए। कार्बन, क्या आपने देखा है कभी कार्बन? नहीं देखा तो <laughs> घर में रखी हर चीज़ को जला दो, और जिस भी चीज़ से काला धुआं निकल रहा है मतलब उसमें कार्बन है। इतना सा तो समझ में आ गया। पर मैम ये कार्बन की प्रॉपर्टी क्या है, क्योंकि आज का टॉपिक भी तो यही है, कार्बन और उसके यौगिक। यानी कि घर में रखी हर चीज़ जला देने से अगर जिनमें भी काला धुआं निकल रहा है मतलब उसमें अगर कार्बन है तो दे ऑल आर कार्बन के कंपाउंड, वो सारे के सारे कार्बन के यौगिक हुए। जी हाँ, वो बिल्कुल कार्बन के ही यौगिक हुए, ये आपको समझ लेना है। कुछ कार्बन के यौगिकों के बारे में भी बात करते हैं। अच्छा, आपको पता है कि कार्बन कैसा है लिखा जाता है? तो आओ कार्बन की कहानी पे चलते हैं। तो देखो ये सारे एसएससी के तो बहुत ही फेवरेट टॉपिक है और आपको भी कॉन्सेप्ट क्लियर करने के बिहाफ पे इनको पढ़ना ही पड़ेगा। तो देखिए आप केमिस्ट्री यानी कि जब आप रसायन विज्ञान की बात करते हैं, बहुत सारे लोग डिमांड करते हैं मैडम आप हिंदी नहीं बोलते हो। दरअसल मुझे इंग्लिश आती ही नहीं है और तुम कहते हो कि मैडम मैं हिंदी नहीं बोलती हूँ, मुझे अंग्रेजी कतापी नहीं आती है। तो देखो जब हम बात करते हैं रसायन विज्ञान की तो उसमें कार्बन जो है वो दरअसल छः नंबर पे आता है। कार्बन को हम सी से इंडिकेट करते हैं और ये छः नंबर पे आता है। इसका मतलब जो छः नंबर पे आ रहा है आवर्त सारणी में, यानी कि इसका एटॉमिक नंबर यानी कि परमाणु क्रमांक, अच्छे से समझ लीजिएगा, इसका जो परमाणुीय क्रम परमाणु क्रमांक है वो दरअसल छः है। किसी भी कार्बन, किसी भी एलिमेंट, ये तत्व है ना, तो किसी भी तत्व के अंदर अगर जितना परमाणु क्रमांक होता है उतने ही उसके अंदर प्रोटॉनों की संख्या होती है, क्योंकि ये एक कार्बन का एक एटम भी है, कार्बन का एक परमाणु है। और कार्बन के परमाणु में आपको पता है कि किसी एटम के अंदर क्या पाया जाता है, किसी परमाणु के अंदर क्या पाया जाता है। परमाणु में इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, प्रोटॉन पाया जाता है और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। अगर किसी कार्बन के किसी एटम के पास का एटॉमिक नंबर जितना भी होता है उसके अंदर प्रोटॉनों की संख्या भी उतनी होती है और उसके अंदर इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी उतनी होती है, क्योंकि किसी भी परमाणु के अंदर जितना एटॉमिक नंबर होता है उतने ही प्रोटॉन होते हैं और जितने ही प्रोटॉन होते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं।
और इसके अंदर न्यूट्रॉनों की संख्या भी छः होती है। ये न्यूट्रॉनों की संख्या हमें पता होनी चाहिए, जो करत करत अभ्यास के आ जाएगी। फिर उसके बाद में इसका भार कितना होता है, इसका द्रव्यमान संख्या कितनी होती है, या फिर आप इन्हें परमाणु भार भी कह सकते हो। तो इसकी जो द्रव्यमान संख्या होती है ना, वो उसको ए से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ए के लिए फॉर्मूला होता है P प्लस एन। आपको पता है प्रोटॉन भी छः है, आपको पता है न्यूट्रॉन भी छः है, तो आपको पता लग गया कि इसका जो भार होता है वो कितना होता है, ट्वेल्व हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो ये तो अभी तक हमें कार्बन की बेसिक चीज़ें पता लगी। हमें यहाँ से एक चीज़ पता लगी कि कार्बन के पास में जो इलेक्ट्रॉन है वो कितने होते हैं, छः होते हैं। अब कार्बन के पास में अगर इलेक्ट्रॉन की संख्या छः है ना, तो हमें क्या करना है कि हमेशा ध्यान रखना कि किसी भी परमाणु के अंदर जब भी आप किसी भी परमाणु, किसी भी एटम की बात करते हो तो उस एटम के अंदर नाभिक होता है। इस नाभिक में छह तो प्रोटॉन है और छह ही जो है वो न्यूट्रॉन है। इस नाभिक के चारों तरफ पहली कक्षा है। इस पहली कक्षा में हमेशा, मतलब इसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं। पहली कक्षा में हमेशा दो इलेक्ट्रॉन रखे जाते हैं, दूसरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन रखे जाते हैं, तीसरी कक्षा में भी आठ इलेक्ट्रॉन रखे जाते हैं, चौथी कक्षा में अठारह इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं और अगली कक्षा में अठारह इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं और उससे अगली कक्षा में बत्तीस इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं। ये नियम होता है, नहीं भी याद रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अभी अपन सिर्फ कार्बन के बारे में समझेंगे। तो हमने यहाँ पर समझा कि कार्बन के पास भाई छह इलेक्ट्रॉन है, तो हमें तो छह इलेक्ट्रॉनों को रहना है, रखना है। तो हमने देखा कि भाई पहले कमरे के अंदर तो हमने दो इलेक्ट्रॉन रख दिए, ठीक है भाई, पहले कमरे के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन रख दिए, दो इलेक्ट्रॉन रख दिए। और दूसरे, अब कितने बच गए अपने पास में, चार बच गए ना, चार बच गए, तो दूसरे में हमने चार रख दिए। तो यानी कि इसके इलेक्ट्रॉन के विन्यास बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं, इन इलेक्ट्रॉनों को जो है वो आ, रखने के क्रम को। तो दो और चार हो गया। अब ये जो चौथा, जो आखिरी, जो आखिरी कमरा था जिसमें इलेक्ट्रॉन चार रखे गए हैं, इसमें होने कितने चाहिए थे, आठ, और हैं कितने, चार। यानी कि इसको यहाँ पर स्टेबल करने के लिए, इस कमरे को पूरा फिल करने के लिए, इस कार्बन को स्थायी बनाने के लिए हमें या तो हम ये चार इलेक्ट्रॉन दे दें ताकि ये जो ये जो कमरा है वो तो फुल है पूरा। जब भी किसी कमरे में जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिस कक्षक में, जिस शेल में जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने ही होने चाहिए। अगर उससे ज़्यादा है तो निकाल के इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर दो, अगर कम है तो कहीं से इलेक्ट्रॉन ले लो, लेकिन फिल कर लो इन कमरों को। ये नियम होता है किसी भी परमाणु का, किसी भी एटम का। अब इसके पास में जी चार हैं, या तो ये चार इलेक्ट्रॉन ले ले ताकि आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए, या फिर ये अपने चारों इलेक्ट्रॉन को दे दे तो ये आखिरी वाला जो कमरा है ये इसका स्टेबल कमरा हो जाएगा, फिल कमरा हो जाएगा। तो कार्बन के पास में जो है वो बेसिकली होता ही है कि वो कोशिश करता है कि यार मैं चार इलेक्ट्रॉन ले लूँ कहीं से, है ना। तो ये चार इलेक्ट्रॉन लेते हैं।
और चार इलेक्ट्रॉन लेते हैं ना, ये चार इलेक्ट्रॉन रिसीव करते हैं, तो जब लेते हैं ना तो नेगेटिव चार्ज आता है। गलत काम कर रहे हैं ना, किसी से ले रहे हैं, डोनेट नहीं कर रहे, तो यहाँ पर जब ये चार इलेक्ट्रॉन लेते हैं तो इन पे माइनस चार्ज आता है। और ये जो इलेक्ट्रॉन अगर ले रहा है और इलेक्ट्रॉन जो ग्रहण करते हैं, जो इलेक्ट्रॉन रिसीव करते हैं, जो इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं, वो जो है वो नॉन मेटल कहलाते हैं। तो तात्पर्य ये हुआ कि मैडम कार्बन नॉन मेटल है। हम्म, चार इलेक्ट्रॉन लेता है ये कहीं से। हम्म, अब इसे समझाती हूँ कि कैसे ये कंपाउंड बनाते हैं। अब ये कार्बन जो है वो अपने चार इलेक्ट्रॉनों को लेकर घूम रहा था। कौन सा गाना गा रहा था? जिसे ढूंढता हूँ मैं हर घड़ी वो मिली मुझे नहीं है कहीं, है ना। तो ये गाना करता कि कोई तो मुझे चार इलेक्ट्रॉन दे दो। हाइड्रोजन के पास में एक ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार हाइड्रोजन के भाई भी अपने एक एक इलेक्ट्रॉन लेके घूम रहे थे, क्योंकि इनको भी, इनके पास एक ही इलेक्ट्रॉन होता है। अब इनको भी दो इलेक्ट्रॉन तो चाहिए ना, एक एक इलेक्ट्रॉन तो चाहिए ताकि ये पहले कमरे को फिल कर सके। तो ये कार्बन कहता है वेट अ मिनट, ये कार्बन कहता है देखो हाइड्रोजन भैया बात ऐसी है कि तुम चार हो, बोले बरोबर, बोले तुम मेरे एक एक इलेक्ट्रॉन को अपना समझ लो, बोले बरोबर। फिर कहते हैं कि तुम अगर मेरे एक एक, तुम अगर एक एक इलेक्ट्रॉनों को अपना समझ लोगे तो तुम, तुम जो है वो स्टेबल हो जाओगे, बोले बरोबर। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने देखा कि ये अगर हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन कार्बन का ले ले तो ये स्टेबल हो गया, ये एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन का ले ले, कार्बन का ले ले तो ये स्टेबल हो गया, ये एक इलेक्ट्रॉन कार्बन का ले ले और ये इलेक्ट्रॉन ले ले तो स्टेबल हो गया। बोले बरोबर, मजा आ गया, चलो भाई कार्बन तो स्टेबल हो गए, ओ सॉरी हाइड्रोजन तो स्टेबल हो गए। अब कार्बन कहता है भैया हाइड्रोजन तनिक बात ऐसन है, सुनिए जरा। बोले क्या? बोले एक काम करो कि तुमने अगर मेरा एक इलेक्ट्रॉन लिया है तो मैं भी तुम्हारे एक एक इलेक्ट्रॉन को, इन्हीं इलेक्ट्रॉनों को अपना समझ लेता हूँ, बस लूंगा नहीं, तुमने भी तो लिया थोड़े ना, अपना समझ लूंगा, तो मैं भी, मेरे पास चार तो थे और चार तुम्हारे मिल जाएंगे तो मैं कंप्लीट हो जाऊंगा। तो इस तरह से एक कार्बन ने चार हाइड्रोजन के साथ में सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग की और इस तरह से इन्होंने जो है वो क्या बनाया, सी एच फोर बनाया और यहीं से बनता है मीथेन। और जहाँ पर कार्बन भी स्टेबल है और हाइड्रोजन भी स्टेबल है तो इस तरह से ये कार्बन का एक कंपाउंड बनता है। और इस तरह से जहाँ पर दोनों ही पार्टीज स्टेबल हो जाती हैं तभी एक बेटर कंपाउंड, एक यौगिक का निर्माण होता है। दैट इज द कॉन्सेप्ट। आया समझ में? चलो और एग्जाम्पल देखते हैं। हाँ जी, अब, अब क्या हुआ भाई, अब हमने देखा कि भाई हुआ यहाँ पर क्या, हम किसी तो कंपाउंड को बना सकते हैं। अब हमने बोला कि भाई सी टू एच सिक्स बनाकर देखते हैं। अब दो कार्बन और चार, दो कार्बन और कितने हाइड्रोजन आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं, छह हाइड्रोजन आपको दिखाई दे रहे हैं। दो कार्बन और छह हाइड्रोजन अगर हमको दिखाई दे रहे हैं तो प्रत्येक कार्बन कितने हाइड्रोजन आए, तीन तीन हाइड्रोजन आ गए।
ये कार्बन अपने चार इलेक्ट्रॉन लेके घूम रहा है, ओके। ये कार्बन अपने चार इलेक्ट्रॉन लेके घूम रहा है, ओके, ठीक है। प्रत्येक कार्बन के पास एक एक हाइड्रोजन आया, एक हाइड्रोजन इधर बनाया, एक हाइड्रोजन इधर बनाया, एक हाइड्रोजन इधर बनाया। अगर उसी तरह से शेयरिंग की, देखो ये हाइड्रोजन का स्टेबल हो गया, ये हाइड्रोजन स्टेबल हो गया, ये हाइड्रोजन स्टेबल हो गया। ऐसे ही एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ और एक हाइड्रोजन यहाँ। तो आप नोटिस कर पा रहे हैं कि ये भी स्टेबल हो गया, ये भी स्टेबल हो गया और ये भी स्टेबल हो गया। बोला बरोबर। अब एक कार्बन भी अगर हाइड्रोजन के कंपाउंड्स लेते हैं तो आप नोटिस कर पा रहे हो क्या कि यहाँ पर देखोगे अगर तो चार तो थे, पाँच, छः और सात, अभी तक ये सात ही इलेक्ट्रॉन बना पाए हैं, है ना। और इधर भी देखोगे अगर तो चार तो थे, पाँच, छः और सात, इधर भी सात ही बना पाए। अब एक एक हाइड्रोजन कम पड़ रहा है, एक एक इलेक्ट्रॉन कम पड़ रहा है कार्बन के पास में। तो ये कार्बन कहेगा कि भैया कार्बन बोलो हाँ, बोले एक काम करत हैं कि एक तुम अपने इलेक्ट्रॉनों को मेरा समझ लो और मैं तुम्हारे इलेक्ट्रॉन को अगर अपना समझ लूंगा तो बेसिकली अपन सबके पास में आठ आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। तो इस कार्बन ने इस कार्बन से के साथ में सिंगल बॉन्ड बनाया, बरोबर। इस कार्बन ने बचे हुए हाइड्रोजन के साथ में भी सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन देकर बॉन्ड बनाए और इस तरह से यहाँ पर सभी स्टेबल हो गए। और ये जो बन गया ये दो कार्बन थे, तो दो कार्बन को कहते हैं एथ। जैसे वहां पर एक कार्बन को क्या कह रहे थे, मेथ, वैसे यहाँ पे दो कार्बन को कह रहे थे एथ, और सब में सिंगल बॉन्ड है तो नाम हो जाएगा एन, पीछे लगाते हैं एन। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या बोला, एथ, और पीछे लगाते हैं एन, तो नाम हो गया एथेन। क्या नाम हो गया, ethane. And ethane is also an example of carbon compound. Got it? अब, अब ऐसे ही और भी कुछ बन सकते हैं, आइए बना लेते हैं। ऐसे ही तीन कार्बन। अब देखो, अब अगर मैं बोलूं यहाँ पर कि कुछ ऐसा हमें दे दिया, सी टू एच फोर दे दिया, अब क्या करेंगे भाई? अब दो कार्बन है, वही बराबर चीज है, है ना, वही चार हाइड्रोजन घूम रहे हैं, एक दो, है ना, तीन चार, ऐसे ही, एक सेकेंड ना, तीन चार, ऐसे ही एक दो तीन चार। प्रत्येक कार्बन के पास में कितने हाइड्रोजन आएंगे, एक एक। तो ये एक हाइड्रोजन यहाँ पे, एक हाइड्रोजन यहाँ पे, एक हाइड्रोजन यहाँ पे, एक हाइड्रोजन यहाँ पे, ये हाइड्रोजन कंप्लीट कंप्लीट, ये हाइड्रोजन कंप्लीट कंप्लीट, ये हाइड्रोजन कंप्लीट कंप्लीट, ये हाइड्रोजन भी कंप्लीट कंप्लीट। चलो जी चलो, कार्बन के पास चार तो थे, दो यहाँ से ले लिए तो पाँच और छः ही हुए, कितने हो गए भैया, छः। और यहाँ पर इसके पास भी कितने हो गए, छः, लेकिन अभी भी दो बाकी हैं। तो ये क्या कहेंगे भैया, दो का दो इलेक्ट्रॉन तुम्हारे दे दो, इधर से ये भी दो इलेक्ट्रॉन इसके ले लेगा। तो कार्बन कार्बन ने दो दो इलेक्ट्रॉन के साथ में बॉन्ड बनाया तो डबल बॉन्ड आ गया। और ऐसे ही यहाँ पर देखें अगर तो जो है यहाँ पर डबल बॉन्ड आपके पास में आ गया। तो इस टाइम दो कार्बन है, तो दो कार्बन को बोला एथ, दो कार्बन को बोला एथ, लेकिन बीच में डबल बॉन्ड आया है, सिंगल बॉन्ड नहीं आया, और सिंगल बॉन्ड को बोलते हैं ईन, तो नाम हो जाएगा एथीन, नाम हो जाएगा एथीन, तो नाम क्या हो गया, एथीन, ठीक है। तो जहां पर डबल बॉन्ड लगे उसको हम कह देते हैं एथीन। तो ये ऑल्सो एग्जाम्पल हो गया कार्बन के कंपाउंड का। अब अगर आपके पास में आ जाए भाई सी टू एच टू हो जाए, अब क्या करना, एक दो तीन, एक दो तीन, एक हाइड्रोजन इधर लग जाएगा और एक हाइड्रोजन इधर लग जाएगा। हाइड्रोजन तो स्टेबल हो ही गया है और कार्बन के पास में तीन तीन इलेक्ट्रॉन बचे हैं, तो ये क्या करेगा, ये तीन इलेक्ट्रॉन इसके ले लेगा और एक इलेक्ट्रॉन इसका, तीन इलेक्ट्रॉन इसका और एक इलेक्ट्रॉन इसका। तो कार्बन के पास चार तो खुद के थे, पाँच छः सात और ये आठ, तो कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड बना, इधर हाइड्रोजन और इधर हाइड्रोजन, इसको बोलते हैं आइन, तो नाम हो जाएगा एथाइन, ठीक है। क्या नाम हो गया, एथाइन। तो सिंगल बॉन्ड आता है तो एन लगाते हैं, डबल बॉन्ड आता है तो ईन लगाते हैं, और ट्रिपल बॉन्ड आता है तो क्या लगाते हैं, आइन लगाते हैं। तो that is the all things. अगर आप इसका पार्ट टू देखना चाहते हैं तो मुझे ऑफलाइन कमेंट में मैसेज ज़रूर से कीजिएगा, और साइंस के ऐसे ही खूबसूरत कॉन्सेप्ट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर मुझसे लाइव सेशन पढ़ना है ना तो आप SSC Adda 24/7 यानी कि यही जो चैनल है इसको सब्सक्राइब कर लो, और दोपहर तीन बजे मेरा सेशन होता है, इसको आप डेफिनेटली देख सकते हैं। अगर आप मुझसे पेड में पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं बैच में वाई सिक्स नाइन एट। इसके लिए करना क्या होगा मैं आपको बता देती हूँ। पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, कर लिया, फिर उसके बाद में आप लोगों को सीधे जाना है आ, मेरे किसी भी वीडियो में, और वीडियो के जब आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे, कोई वीडियो पहले चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो के मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे, यहाँ पर आपको एक लिंक दिखेगा, इस लिंक को आप लोगों को क्या कर लेना है, आ, क्लिक कर लेना है, तो आपको इस तरीके का होम पेज आ जाएगा। और फिर आप लोगों को जैसे एसएससी पे जाना है तो एसएससी का महापैक, महापैक में आप एसएससी का महापैक ले सकते हैं। अभी ट्रिपल वैलिडिटी चल रही है, यानी कि तीन साल की वैलिडिटी, जो बैच एक साल का मिलता है वो अब आपको तीन साल का मिलेगा। आप यहाँ पर बाय नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। वाई सिक्स नाइन एट पूरी एसएससी की तैयारी आप लोगों को यहाँ पर जो है वो देखने को मिलती है। अप्लाई कर दिया, अस्सी प्रतिशत डिस्काउंट इस बैच इस कोड से आपको मिल जाता है। कोड आपने यूज़ किया हुआ है सिक्स नाइन एट और अस्सी प्रतिशत के साथ में छब्बीस सौ रुपये मात्र का ये बैच पड़ेगा तीन साल के लिए, है ना। सौ रुपये तो छोड़ो, आपके सत्तर रुपये से भी कम महीने में आप लोगों को ये बैच मिल जाएगा, जिसमें संपूर्ण एसएससी की तैयारी आप लोगों को मिल जाएगी। छः हज़ार से ज़्यादा टेस्ट सीरीज, दो हज़ार से ज़्यादा ई बुक्स आपको मिल जाती हैं। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए टॉपिक पहले लिख देना कि मैडम अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए, ठीक है। चलो अब मिलते हैं तीन बजे एसएससी पर लाइव, और सुबह पाँच बजे ये सेशंस आते हैं। Thank you.